हाय एवरीवन, अब तक हम लोगों ने ये देख लिया कि किस तरीके से हम लोग डेटा को Redux के अंदर स्टोर करवा सकते हैं और जो डेटा Redux के अंदर स्टोर है उसको वापस कैसे Next Js वाले कंपोनेंट के अंदर गेट कर सकते हैं। बट ये नहीं सीखा कि Redux में से डेटा को रिमूव कैसे कर सकते हैं, जो इस पार्ट के अंदर सीखेंगे। एक बार के लिए मैं आपको यूआई के ऊपर दिखा देता हूँ कि क्या कर चुके हैं अभी तक और क्या इस पार्ट के अंदर करने वाले हैं। देखो, मान लो मैं एक यूजर को Redux वाले डेटा में ऐड करना चाहता हूँ तो क्या करूंगा, यूजर का नाम यहाँ पे लिखूंगा, जैसे लिखा Anil Sidhu, ठीक है, और मैं ऐड यूजर वाले बटन पे click करूंगा। जैसे मैं इस बटन पे click करूंगा, Anil Sidhu नाम का एक यूजर Redux के अंदर स्टोर हो जाएगा और इस कंपोनेंट के अंदर वो Redux में से उठ के वापस Next Js वाले कंपोनेंट में आ जाएगा और हमें डिस्प्ले भी हो जाएगा। इसको भी करके दिखाता हूँ। ये डेटा गया Redux के अंदर, वापस में हमें यहाँ पे दिख भी गया। अब मान लो इस यूजर को मैं यहाँ से रिमूव करना चाहता हूँ तो वो कैसे कर सकता हूँ, इस पार्ट में देखने वाले हैं। अब दिक्कत यह है कि मल्टीपल यूजर हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे Anil Sidhu हो गया, उसके बाद में सैम हो गया और उसके बाद में हम लोग यहाँ पे पीटर को ऐड कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करना पड़ेगा, हर एक यूजर के सामने एक रिमूव का बटन देना पड़ेगा, ताकि जैसे ही मैं उस यूजर के सामने वाले बटन पे click करूं वो स्पेसिफिक डेटा Redux से रिमूव हो जाए, सारा का सारा डेटा Redux से रिमूव ना हो। और जब मैं Redux की बात कर रहा हूं that means Redux toolkit अभी इस सीरीज के अंदर, because यहाँ पे Redux toolkit हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है। सो एक तो हम लोगों को एक्शन बनाना पड़ेगा स्लाइस वाले फंक्शन के अंदर, ताकि उस एक्शन को जब हम लोग कॉल करेंगे तो डेटा रिमूव हो जाएगा। आफ्टर that हम लोग बटन बनाएंगे यहाँ पे हर एक यूजर के सामने, और जैसे उस बटन के ऊपर click करेंगे हमारा एक्शन कॉल होगा। और लास्ट के अंदर हम लोग लॉजिक लिखेंगे स्लाइस वाले फंक्शन, स्लाइस वाली फाइल के अंदर कि किस तरीके से उस डेटा को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। सो अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले स्लाइस वाली फाइल के अंदर जाते हैं और जैसे यहाँ पे एक ऐड यूजर वाला फंक्शन बना हुआ है ना, सेम इसी तरीके से एक रिमूव यूजर नाम से भी फंक्शन बना लेते हैं। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक कोमा दे देता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ रिमूव यूजर, ठीक है। और इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर दो पैरामीटर पास कर देंगे, एक स्टेट एंड एक एक्शन, ठीक है। जैसा हम लोगों ने जैसा ऊपर वाला फंक्शन करा था ना, सेम इसी तरीके का हम लोगों को फंक्शन करना है एग्जैक्टली, बट इसका नाम अलग होगा। और यहाँ पे यूजर का नाम मैंने तरीका थोड़ा गलत लिख दिया, यूजर इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। इसके अंदर अभी के लिए बस मैं ना एक कंसोल लगा रहा हूँ ताकि चेक कर पाऊँ कि बटन के click के ऊपर ये कॉल हो भी रहा है कि नहीं कॉल हो रहा, और इसके अंदर एक्शन को प्रिंट कर दे रहा हूँ, ठीक है। इतना काम हो गया। इसके अंदर लॉजिक अभी लिखेंगे, बट पहले हम लोग बटन वगैरह बना लेते हैं, ठीक है। अब मैं आता हूँ यहाँ पे डिस्प्ले यूजर वाले आ, आ, वाले कंपोनेंट के अंदर, और यहाँ पे ना क्या करता हूँ, सबसे पहले एक स्पैन ले लेता हूँ, ठीक है। एक स्पैन लूंगा और इस स्पैन के अंदर मैं इस डेटा को प्रिंट करवाऊंगा। अभी भी आपको ऑलमोस्ट सेम ही दिखेगा, कोई भी आपको फर्क नहीं दिखने वाला। जैसे पीटर को ऐड कर रहा हूँ, परफेक्टली दिख रहा है आपको, ठीक है। बट इसके पास ही ना मैं एक और बटन भी बना देता हूँ, ठीक है। और इस बटन का नाम आप कुछ भी रख सकते हो, फॉर एग्जांपल मैं कर देता हूँ रिमूव यूज़र, और रिमूव कर दो, ये काफ़ी रहेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक रिमूव का बटन भी दिख गया। अब थोड़ा सा मैं बटन का ज़्यादा स्टाइल नहीं करूंगा, बट इन दोनों के बीच में थोड़ा सा मैं स्पेस वगैरह ऐड करना चाहूँगा। सो मैं क्या करता हूँ, जो ये यूज़र आइटम वाली क्लास है ना, इसके अंदर थोड़ा सा स्टाइल ऐड करते हैं हम लोग, ठीक है। सो मैं क्या करूँगा, जो हमारा स्टाइल वाली फाइल कौन सी थी, ये वाली। सो यूज़र आइटम के अंदर सबसे पहले लिखूंगा डिस्प्ले फ्लैक्स लिख देंगे, ठीक है। और इसके अंदर एक प्रॉपर्टी और कर देते हैं यहाँ पे, जस्टिफाइड कंटेंट, और ये होगा हमारा स्पेस बिटवीन, स्पेस बिटवीन, ठीक है जी। अब वापस यहाँ पे आते हैं तो देख सकते हो दोनों कॉर्नर के ऊपर लगे हुए। फिर न्यू यूजर ऐड करता हूँ, यहाँ पे अनिल मैंने ऐड करा तो आप देख सकते हो इस तरीके से, और यहाँ पे जॉन ऐड करता हूँ तो ये भी इस तरीके से ऐड हो रहा है। परफेक्ट, सब कुछ ठीक चल रहा है, बटन वगैरह बन रहे हैं। अब इसके क्लिक के ऊपर एक्शन हम लोगों को कॉल करना है। कौन सा वाला एक्शन, इस ये वाला एक्शन जो रिमूव यूजर वाला है, ये कॉल करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक यहाँ पे यूज डिस्पैच वाला जो फंक्शन होता है ना, वही एक्शन को कॉल करने काम आता है, उसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ। तो यहाँ पे लिखता हूँ डिस्पैच और यूज डिस्पैच, इसका इस वेरिएबल में असाइन करूंगा मैं, और ये अपने आप ऊपर से इंपोर्ट हो गया। परफेक्ट। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो यूज डिस्पैच है ना, इसको कॉल करेंगे बटन के क्लिक के ऊपर। तो मैं यहाँ पे करूंगा on click, on can play क्यों हो गया ये, ऑन क्लिक, इसके अंदर हम लोग इस वाले जो डिस्पैच वाला फंक्शन था इसको यहाँ पे सिंपली कॉल करेंगे, बट डायरेक्टली नहीं, हम लोग इसको कॉल करेंगे एरो फंक्शन के साथ, राइट, बिकॉज डायरेक्टली फंक्शन को कॉल कर रहे हैं ना हम लोग यहाँ पे। अच्छा, इसके अंदर जो हमारा रिमूव यूजर, अच्छा इसको हम लोगों ने इंपोर्ट नहीं करा ना, जो ये रिमूव यूजर वाला इसको इंपोर्ट भी करना पड़ेगा। यहाँ पे कर देता हूँ रिमूव यूजर। अब यहाँ पे ये ऑटो सजेशन भी देगा रिमूव यूजर, तो देखो अपने आप ऊपर से इंपोर्ट हो गया। और इसके अंदर हम लोग क्या पास करेंगे, आईडी। जैसे आइटम का नेम था ऐसे ही हमारे पास आइटम की आईडी भी है, आइटम डॉट आईडी, ये पास हो गई। अब ये फंक्शन कॉल हो जाना चाहिए। अब देखते हैं क्या हमारे पास यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे ऐड बटन पे एक, एक यूजर को ऐड करा, जैसे रिमूव वाले पे क्लिक कर रहा हूँ तो देखो स्लाइस के ऊपर स्लाइस डॉट जेएस के अंदर लाइन नंबर 19, लाइन नंबर 19 के ऊपर यही है। यहाँ पे क्या आ गया, एक टाइप आ गया जो हम लोगों को पता है कि एक ये स्लाइस का नाम होता है और जो हमारा एक्शन होता है उसका नाम होता है, और पेलोड आ गया। पेलोड के अंदर हमें क्या मिल गई, ये आईडी मिल गई, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे लिखेंगे आ, एक कांस्टेंट ले लेते हैं, ठीक है। कॉन्स्ट, इसका मैं यहाँ पे नाम लूंगा डेटा, और हमारा पूरा डेटा किसके अंदर स्टोर है, स्टेट के अंदर, स्टेट के यूजर्स के अंदर, ठीक है। इसके ऊपर मैं फिल्टर मेथड लगाऊंगा। फिल्टर एक जावास्क्रिप्ट का मेथड होता है जो हमें एरे रिटर्न करता है इसके अंदर वाली जो कंडीशन है उसके बेस के ऊपर, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक सिंपल सा एक आइटम लूंगा यहाँ पे, आइटम, और यहाँ पे मैं करवा दूंगा रिटर्न। अब रिटर्न हम लोग क्या करेंगे, रिटर्न हम लोग वो डाटा करेंगे जो इस आईडी से मैच नहीं कर रहा होगा, बिकॉज जैसे मैं इस क्लिक बटन पे क्लिक करता हूँ तो जो आईडी मिलती है उसको तो मैं रिमूव कर रहा हूँ, उसके अलावा जितने भी यूजर हैं वो सारे के सारे दिख जाने चाहिए सिंपली, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे करेंगे सिंपली आइटम डॉट आईडी, ये नहीं इक्वल होनी चाहिए किसके, एक्शन डॉट पेलोड के, और नॉट इक्वल के लिए हम लोग यहाँ पे डबल इक्वल टू लगा सकते हैं। सिंगल इक्वल टू भी चलेगा, डबल इक्वल टू भी चलेगा, double equal to type checking भी करता है, ठीक है। अच्छा, अब हम लोगों को क्या करना है, सिंपली जो हमारे पास यहाँ पे डाटा आ गया ना, वो डाटा रहेगा ये जो हमारा इस यूजर के अलावा होगा, जैसे कि जॉन है, इसको रिमूव करके जो बचा हुआ डाटा होगा ना, अब मान लो जॉन के अलावा मैंने कर दिया अनिल, और फिर मैंने यहाँ पे कर दिया सिद्धू, ठीक है, तो तीन यूजर है मेरे पास। अगर मैं जॉन पे क्लिक करूंगा तो जॉन वाले डाटा को जिसकी आईडी मिली है उसको छोड़ के बाकी दोनों का डाटा ये रिटर्न कर देगा हमें, ठीक है। हम लोगों ने रिटर्न के अंदर यही लिखा है कि इसकी जो करंट आईडी है वो मैच नहीं होनी चाहिए, बाकी सारा का सारा डाटा दे दो, ठीक है। तो अब हमें सिंपली क्या करना है, जो स्टेट है ना हमारी स्टेट डॉट यूजर्स, उसके अंदर डाटा को पुश कर दूंगा सिंपली, यानी पुश करने का मतलब इसमें असाइन कर दूंगा, ठीक है, और वो करंट डाटा हमारा रिमूव हो जाएगा, बाकी सारे डाटा बच जाएंगे। अब मैं यहाँ पे जैसे कि ऐड करता हूँ अनिल को सबसे पहले, उसके बाद में सैम को, उसके बाद में टोनी को, तीन यूजर कर लिया। अब मैं यहाँ पे सैम को रिमूव कर रहा हूँ, तो ये क्या करेगा, जैसे इस बटन पे क्लिक करूंगा सैम वाली आईडी यहाँ पे मैच होगी तो उसको छोड़ के बाकी सारे डाटा को यहाँ पे रिटर्न कर देगा, बिकॉज हम लोगों ने यहाँ पे नोट लगा रखा है। तो जैसे मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो देखो अनिल और टोनी, टोनी बच गए। अब मैं टोनी के ऊपर क्लिक करूंगा तो अनिल बच गया, ठीक है जी। अब मैं यहाँ पे कुछ और लिखता हूँ, जैसे कि टोनी को फिर से ऐड कर देता हूँ, यहाँ पे ब्रूस कर देता हूँ, उसके बाद में पीटर कर देता हूँ, उसके बाद में जॉन कर देता हूँ, ठीक है, और उसके बाद में कर देता हूँ लेट से भास्कर। अब जिस भी डाटा को आप रिमूव करना चाहो वो कर सकते हो। ये टास्क आपके लिए मैंने आपको दिया हुआ है, लास्ट वाले पार्ट के अंदर दिया था कि इन सबको हम लोग एक इस बॉक्स के अंदर ही कैसे रख सकते हैं, इससे बाहर नहीं जानी चाहिए। उसका मैं आंसर इस पार्ट में दे दूंगा आपको। तो जैसे मैं यहाँ पे ब्रूस पे क्लिक कर रहा हूँ तो ब्रूस रिमूव हो गया, टोनी पे क्लिक कर रहा हूँ टोनी रिमूव हो गया, जॉन पे क्लिक कर रहा हूँ जॉन हो गया, ठीक है। सो मैं वापस से ऐड कर लेता हूँ कुछ यूजर को ताकि मैं इसका आपको ओवरफ्लो दिखा पाऊँ, ये वाला इशू भी आपको रिजोल्व करवा दूँ। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा John and Tony is last one, ठीक है। अब इससे बाहर चले गए। अब हमें करना क्या है ना, इसको हैंडल करने के लिए जो हमारा ये वाला क्लास है इसके सिंपली आप यहाँ पे लिखो ओवरफ्लो स्क्रॉल, ठीक है। और देखो अब इसके अंदर ही स्क्रॉल मिल गया आपको, ये वाली प्रॉपर्टी लगानी है सीएसएस की। Is that simple? Perfect. So thank you so much for watching this video. And देखो आपके लिए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड फीडबैक में कमेंट, कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगता। तो प्लीज़ डू दैट, बिकॉज उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, मुझे पता चलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है कि नहीं आ रही है, वीडियो आपके काम की है या नहीं है। और ये मेरा डोनेशन नंबर है, अगर आप पेटीएम के ऊपर मुझे डोनेशन करना चाहते हो तो। Thank you so much.